परिवहन विभाग की अपनी हड़ताल चल रही है, लेकिन कुछ यहाँ पर जो चालक कर्मी है वो सवारियों को भरने का काम कर रहे हैं। बहराइच की ओर बस जा रही है, उसके लिए यहाँ पर आप देखिए किस तरीके से लोगों को बुला बुला के बिठाया जाए। हड़ताल चल रही है, आप हड़ताल में शामिल नहीं है क्या?
हम हड़ताल में हम यात्री हैं हम नहीं।
हाँ नहीं, आप भैया भैया आप बहराइच के लिए सवारी भर रहे हैं वहाँ पे,
अरे हट जाओ यार।
तो भर तो रहे हैं, बैठा रहे हैं सवारी।
हाँ तो आप हड़ताल में शामिल नहीं है?
हम हड़ताल में नहीं, हम हड़ताल वाले नहीं भैया।
अच्छा, तो लेकिन कुछ कर्मियों ने यहाँ पे हड़ताल की है भैया, उससे यात्रियों को दिक्कत हो रही है, इसको कैसे देखते हैं आप?
सर हम लोग व्यवस्था करा रहे हैं गाड़ियों की।
हाँ, और बाकी ये जो बसें खड़ी हैं जिनको बरेली जाना, हरदोई जाना, ये बसें नहीं,
जी। हाँ सर उनके लिए भी व्यवस्था करें हमारे बड़े साहब आ गए हैं देखो सर।
कौन से बड़े साहब? तो हड़ताल मतलब खत्म हो रही है क्या हड़ताल?
वो अरे अब हम ये हड़ताल क्यों ख़त्म हो रहे देख रहे हो सवारी बैठा तो रहे हैं।
लेकिन आप सवारी भर रहे हैं ना?
हाँ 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 हाँ।
तो ये जो है इनकी जो गाड़ी का नंबर है यूपी इकतालीस ए, ठीक, आप चालक, आप भरने सवारी क्या है, आप क्या हैं,
ये हमारी गाड़ी नहीं है भैया, हम चालक वालक भी कुछ नहीं है, हम यहाँ के कर्मचारी हैं, हम सवारी बैठा रहे हैं।
सवारी बिठा रहे हैं।
जी।
तो परिवहन विभाग की ओर से ये निर्देश दिए गए हैं इनको कि सवारियों को बिठाया जाए, यानी जो हड़ताल का जो असर है मिला-जुला दिखाई दे रहा है। हमारे साथ कुछ यहाँ पर अधिकारी भी पहुँच रहे हैं, एक बार उनसे भी बातचीत करने का यहाँ पर प्रयास करेंगे। तमाम जो आप लोग सर यहाँ परिवहन विभाग के हैं सर, हड़ताल
आप क्षेत्रीय प्रबंधक क्षेत्रीय प्रबंधक यूपीएसआरटीसी श्री आर के त्रिपाठी।
क्षेत्रीय प्रबंधक आर के त्रिपाठी जी मौजूद हैं। सर, दो दिन से हड़ताल चल रही है, आज भी हड़ताल का दिन है सर, दिक्कत हो रही है यात्रियों को, क्या व्यवस्थाएं की जा रही?
नहीं नहीं, व्यवस्था हमारी देखिए गाड़ियाँ सब निकलना शुरू हो गई हैं।
जी
आप देख सकते हैं चारों तरफ गाड़ियाँ हमारी लगी हैं, आ गई हैं और धीरे धीरे संचालन नॉर्मल हो रहा है।
जी, लेकिन सर कुछ यहाँ पर जो वाहन चालक है वो हिट एंड रन जो आपका नया व्हीकल एक्ट आया उसके खिलाफ अपना विरोध दर्ज करा रहे हैं, नारेबाजी कर रहे हैं,
वो उन लोगों को कुछ भ्रांतियाँ थी, धीरे धीरे समझाया गया और समझ गए, धीरे धीरे संचालन उन्होंने प्रारंभ कर दिया है।
तो ये हड़ताल को पूर्ण रूप से समाप्त माना जाए सर? आप लोगों की वार्ता हो गई
गाड़ियाँ गाड़ियाँ निकल नहीं, वार्ता की कोई स्थिति नहीं, कोई संगठन नहीं था हमारे सामने, तो सबको समझा दिया गया।
जी,
अब धीरे धीरे गाड़ियाँ सब निकाल रहे हैं, संचालन शुरू हो गया है।
संचालन शुरू हो गया है।
हाँ हाँ, संगठन सारे संगठन हमारे साथ में मिलकर कार्य कर रहे हैं।
तो हमारे हाँ अच्छा, तो सारे संगठन जो हैं वो प्रबंधक, इनका कहना है क्षेत्रीय प्रबंधक है आर के त्रिपाठी की आ, सभी जो यहाँ के यात्री हैं उनको अपने स्थानों पर पहुंचाया जा रहा है और हड़ताल को लेकर जो भी बातचीत थी फिलहाल वो खत्म हो चुकी है। लखनऊ से वीडियो जर्नलिस्ट हरिओम के साथ संदीप खेर, Bharat Samachar.
संगठन की देखिए, संगठन
आप परिवहन निगम के
संगठन के पदाधिकारी हैं
परिवहन निगम के क्षेत्रीय प्रबंधक आर के त्रिपाठी समेत तमाम जो पदाधिकारी हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं, संयोजक हैं और इन सभी का कहना है कि जो हड़ताल को लेकर बातचीत हो चुकी है, हड़ताल अब खत्म हो चुकी है, यात्रियों को पहुंचाने का इंतजाम ये करने के लिए बस स्टेशन पर पहुंचे हैं। क्या निर्देश दिए जा रहे हैं?
हमारे जो कर्मचारी भ्रमित हो गए थे उनको समझाया बुझाया गया और सब अपने काम पे वापस आ रहे हैं। धीरे धीरे संचालन प्रारंभ हो गया है, यात्रियों को सुविधाएं देना प्रारंभ हो गई है।
कल भी सर एक बड़ी हड़ताल रही, आज आपने देखा पूरी एक कवरेज रहा कि तमाम यात्री सड़कों पर पैदल घर जाते दिखा, चक्का जाम जैसी स्थिति दिखाई दी है।
कल लोगों ने कुछ अफवाह फैला करके लोगों को भ्रमित किया था। चालक पर
नहीं तो बसें तो सर कल नहीं चल रही थी, मैं तो खुद यहाँ पर।
कल कल बसें नहीं चली थी, कम चली चली थी गाड़ियाँ, लेकिन कम चली थी।
बहुत कम चली थी, लेकिन आज हमारी स्थिति धीरे धीरे नॉर्मल हो रही है। हमारा ऑपरेशन काफ़ी कुछ शुरू हो चुका है, हर मार्ग के लिए सेवाएं प्रारंभ हो गई हैं, अब कोई ऐसी सी दिक्कत नहीं है।
नया व्हीकल जो सर एक्ट की जिसको लेकर सेंट्रल लेवल पर बातचीत चल रही है, उसके विरोध में है, आप कैसे देखते हैं सर इस एक्ट को, क्या लागू होगा या फिर नहीं होगा?
देखिए, ये, ये तो हमारे स्तर की बात नहीं है, अब वो जो है जो भी होगा देखा जाएगा।
हड़ताल लेकिन फिलहाल पूर्ण रूप से
नहीं, लोग समझ गए हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। लोगों को गुमराह किया गया था, भ्रमित थे, समझाने बुझाने से उनके समझ में बात आ गई, अब लोग संचालन प्रारंभ कर दिए।
अच्छा, बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। आर के त्रिपाठी हमारे साथ मौजूद थे, परिवहन विभाग के क्षेत्रीय प्रबंधक हैं। उनका कहना यह है कि कुछ वाहन चालकों को भ्रमित कर दिया गया था, लेकिन अब हड़ताल जो है वो पूर्ण रूप से समाप्त हो चुकी है। सभी यात्रियों को उनके घर पहुंचाने का काम परिवहन विभाग कर रहा है। लखनऊ से वीडियो जर्नलिस्ट हरिओम के साथ संदीप खेर, Bharat Samachar. हड़ताल हुई थी, ये नंबर दीजिए अपना, इसमें डाल दीजिए। बस की हड़ताल हुई थी, अब फिलहाल खत्म हो चुकी है, क्या कहना चाहेंगे सर?
देखिए, ये एक भ्रांति थी। केंद्र जो कानून बना रहा है हिट एंड रन केस का, उसके बारे में ये ज़रूर है कि ड्राइवर तो जो बस का चालक है वो भी ड्राइवर है और हम कार चलाते हैं तो हम भी ड्राइवर हैं। उसका विरोध तो ज़रूर था कि वो उचित नहीं था, क्योंकि उन स्थितियों में अगर एक्सीडेंट होता और कोई खड़ा हो जाता वहाँ तो उसकी जीवन को भी खतरा रहता है, संशोधन होने की ज़रूरत थी। लेकिन उसमें भ्रांतियाँ पैदा करके अभी माहौल ख़राब करने की कोशिश की गई है। कानून का तो विरोध है, लेकिन हड़ताल का समर्थन नहीं है, इसलिए सारी गाड़ियाँ चल रही। हम लोग आए हैं, आरिफ साहब ने बताया, ये मेरे अजीत कुमार सिंह महामंत्री हैं प्रदेश के, मैं राकेश वाजपेयी हूँ। हम लोगों की कोशिश है कि संचालन चलता रहे। हमारा जो भी प्रोटेस्ट है सरकार के साथ या कोई, वो अपने तरीके से करते रहे, जिसमें कि संचालन भी बाधित ना हो, यात्रियों को दिक्कत ना हो और राजस्व का नुकसान भी ना हो।
जी,
हम लोगों ने कल भी चालकों को बहुत समझाया कि अभी तो आपने देखा है कि संसद में कानून पास हुआ है, उसका वो नोटिफिकेशन बाहर आने दीजिए, देखते हैं कि इसमें क्या चीज़ है, एक्चुअल क्या चीज़ निकल के आती है। अगर वो चीज़ें आपके विरुद्ध हैं तो हम लोग उसके लिए कोर्ट की कार्रवाई है आगे करेंगे, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट जहाँ भी होगा जाएंगे, हम आपके साथ हैं। आप हमारे चालक हो, आज भी आप हमारी गाड़ी चलाते हो, अगर कोई दुर्घटना होती तो हम आपके साथ खड़े होते हैं। तो ये आप कैसे सोच रहे हो कि हम निसा, आप निसहाय हो जाओगे? हम आपके साथ हैं, आप लोग गाड़ियों का संचालन करिए, यात्रियों को परेशानी ना हो, सरकार को भी कोई इसमें दिक्कत ना हो, और जो भी समस्याएं आगे आएंगी उसमें हम लोग साथ में खड़े होंगे।
पूरा नाम और अपनी पोस्ट बोल दीजिए।
मेरा नाम अजीत कुमार सिंह है और मैं प्रदेश महासचिव अनुबंधित बस ओनर्स एसोसिएशन का हूँ।
परिवहन विभाग की हड़ताल खत्म हो चुकी है और साफ तौर पर आरएम का कहना यह है कि हमने सभी वाहन चालकों से बात करी, उनको भ्रमित करने का काम किया था। आप देखिए तमाम सवारियों को यहाँ पर बसों के माध्यम से बिठा के घर भेजा जा रहा है और उन सभी का ये कहना है कि इन लोगों को भ्रमित किया गया था और आने वाले समय में अगर जो भी कानून बनेगा उसके लिए हम सभी बस चालकों के समर्थन में खड़े हैं। लेकिन आज सभी यात्रियों को यहां से अपने अपने घर पहुंचाने का इंतजाम परिवहन विभाग कर रहा है। लखनऊ से वीडियो जर्नलिस्ट हरिओम के साथ संदीप खेर, भारत।